नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel NeevAcademy Official में। आशा करते हैं कि आप लोग अच्छे होंगे और अपनी पढ़ाई बेहतर ढंग से कर रहे होंगे। फ्रेंड्स, पिछले वीडियो में हम लोगों ने अम्ल, क्षार और लवण और पीएच का अध्ययन कर लिया है और जो है उसके पहले वाली भी क्लास में बहुत सारे कंटेंट आपको पढ़ाए गए हैं। अर्थात अपना लगभग जो है पचास से सत्तर परसेंट जो है सिलेबस कंप्लीट हो गया है। जो मित्र आज ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं वो सबसे पहले Playlist में जाके नंबर एक से वीडियो देखें और अपना जो है प्रॉपर नोट्स बनाएं, ठीक है। और वो चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबा लें, जिससे आने वाले समय में उनको ऐसे इन्फॉर्मेटिव क्लास और जो है कंटेंट मिलता रहे और वो अपनी तैयारी को बेहतर कर सके, ठीक है। तो आइए आज के वीडियो की हम लोग शुरुआत करते हैं। आज हम लोग पढ़ेंगे अल्कोहल और पेट्रोलियम। तो सबसे पहले समझते हैं कि शराब बनाने की विधि को क्या कहते हैं, ठीक है। तो शराब बनाने की विधि को जो है ओनोलॉजी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? ओनोलॉजी। यहाँ से जितना इस पेज में कराया गया है आप लोग प्रॉपर नोट्स बना लीजिएगा, आपको प्रश्न यहीं से देखने को मिलेंगे, ठीक है। शराब कैसे बनता है? तो शराब जो है जौ, सीरा, अंगूर, सेब, मकई आदि की कौन सी प्रक्रिया से? किण्वन प्रक्रिया से प्राप्त किया जाता है। तो शराब जो है किण्वन प्रक्रिया से बनता है, इस चीज़ को ध्यान रखेंगे। सबसे ज़्यादा अल्कोहल जो आपके रम में पाया जाता है, किसमें पाया जाता है? तो रम में आप सबसे ज़्यादा पाया जाता है अल्कोहल, ठीक है। तो यहाँ पे विभिन्न प्रकार के पदार्थ दिए हुए हैं, उनमें जो है अल्कोहल का कितना परसेंट पाया जाता है ये चीज़ है। तो यहाँ से सबसे ज़्यादा देख रहे हैं रम, रम किससे बनता है? तो सीरा से बनता है। यहाँ से पचपन, पैंतालीस से पचपन परसेंट, बियर में तीन से छः परसेंट, विस्की में चालीस से पैंतालीस परसेंट, ब्रांडी में चालीस से पचास परसेंट और मकई जीन में जो है पैंतीस से चालीस परसेंट आपको देखने को मिलता है, ठीक। और इसके बाद एक प्रश्न और पूछा जाता है कि अल्कोहल क्या है? तो अल्कोहल एक स्रावित पदार्थ है। क्या है? स्रावित पेय पदार्थ है, इसको ध्यान रखेंगे। एक होता है स्रावित पेय पदार्थ और एक होता है बिना स्रावित पेय पदार्थ। तो यहाँ से भी प्रश्न आपको पूछने, पूछ सकता है कि इनमें से कौन सा स्रावित पेय है, कौन सा बिना स्रावित है, तो इसको ध्यान रखेंगे। बिना स्रावित में है बियर, शैम्पन, पोर्ट, शेरी और साइडर। तो बिना स्रावित वाला याद कर लीजिए, स्रावित वाला भी जो है देख लीजिए एक बार, वैसे नहीं तो दोनों में आप जो है छाट ले जाएंगे वहाँ पे। फिर यहाँ पे देखिए जो है इनमें कितना परसेंट अल्कोहल पाया जाता है वो चीज़ लिखा हुआ है, तो इसको हम लोग देख लेते हैं।
तो इसमें जो है आपको बियर में तीन से छः परसेंट आपको देखने को मिलता है, शैम्पन में दस से पंद्रह परसेंट, पोर्ट और शेरी में पंद्रह से पच्चीस, साइडर में दो से छः, वोडका, ठीक है, वोडका दो से पाँच परसेंट। आप गाने में भी सुनते हैं चार बोतल वोडका, तो वही वाला वोडका, ये वही है अल्कोहल, ठीक है। कास्ट स्प्रिट क्या है, ये प्रश्न पूछा गया है। तो कॉड स्प्रिट या जो है वुड स्प्रिट इसको बोलते हैं, वुड फॉर लकड़ी, ठीक है। तो एथिल मेथिल अल्कोहल पहले लकड़ी के बुरादे का उपयोग करके बनाया जाता था, इसी को ही कास्ट जो है स्प्रिट कहते हैं। मेथिल अल्कोहल बहुत ही हानिकारक होता है, ठीक है, उसको पीने से आदमी अंधा हो, हो जाता है या मर भी जाता है, तो ये चीज़ बहुत ख़राब होता है, ठीक है। मेथिल अल्कोहल, एथिल अल्कोहल पिया जाता है, ठीक। तो ये आपका हो गया जो है अल्कोहल से संबंधित। एक बार हम इसको रिवाइज कर लेते हैं। अभी तक हमने क्या पढ़ा, तो शराब बनाने की विधि ओनोलॉजी कहलाती है। शराब जो है हमें सीरा, अंगूर, सेब, मकई इत्यादि से बनता है और किण्वन प्रक्रिया से बनता है। सबसे ज़्यादा अल्कोहल रम में पाया जाता है। रम में पैंतालीस से पचपन, बियर में तीन से छः, विस्की में चालीस से पैंतालीस, ब्रांडी में चालीस से पचास और मकई जीन में तीस से चालीस परसेंट आपका अल्कोहल पाया जाता है। अल्कोहल दो टाइप के होते हैं, एक स्रावित और एक बिना स्रावित। बिना स्रावित में बियर, शैम्पन, पोर्ट, शेरी और साइडर। बियर में तीन से छः परसेंट अल्कोहल, शैम्पन में दस से पंद्रह परसेंट, पोर्ट में, पोर्ट और शेरी में जो है पंद्रह से पच्चीस, साइडर में दो से छः, वोडका में दो से पाँच परसेंट पाया जाता है। कास्ट स्प्रिट क्या है, तो जो है मिथेल अल्कोहल पहले जो है लकड़ी के बुरादे से प्रयोग किया, प्राप्त किया जाता था, इसे ही कास्ट जो है स्प्रिट कहते हैं, ठीक। I hope आप लोगों को अच्छे से अल्कोहल वाला जो है चैप्टर समझ में आ गया होगा। आप लोग उसका जो है नोट्स बना लीजिए और एक चीज़ और ध्यान रखेंगे, नोट्स बनाने के बाद जो चैप्टर कंप्लीट होता है उसके लिए एक पेज छोड़ देंगे। भविष्य में, फ्यूचर में आपको कुछ उस चैप्टर से रिलेटेड एक्स्ट्रा चीज़ें मिलती हैं तो उसको वहीं पर नोट कर लें। इससे आपका एक प्रॉपर नोट्स बन जाएगा और बेहतर वो नोट्स आपका बनता चला जाएगा जिसका कोई तोड़ नहीं होगा। ऐसे ही हर चैप्टर कंप्लीट हो उसके बाद एक पेज बिल्कुल छोड़ दें, ठीक है, क्योंकि नए नए अपडेट, नए नए क्वेश्चन बनते रहते हैं। तो आइए हम लोग <clears throat> सॉरी अब देखते हैं पेट्रोलियम। पेट्रोलियम ये ऐसा चैप्टर है जहाँ से प्रश्न आपको जो है ज़रूर परीक्षाओं में यहाँ से मैक्सिमम देखने को मिलते हैं। तो पेट्रोलियम क्या होता है? तो पेट्रोलियम एक प्राकृतिक ईंधन है जो अवसादी चट्टानों के नीचे पाया जाता है। ये संतृप्त हाइड्रोकार्बन है, ये काले भूरे रंग के होते हैं। ठीक है, इस ये जो है पेट्रोलियम क्या होता है, एक कच्चा तेल होता है। कच्चा तेल निकलता है पहले काले भूरे रंग का, फिर उसको प्रभाजी आसवन की प्रक्रिया के साथ पेट्रोल, डीजल, मिट्टी का तेल इत्यादि चीज़ें प्राप्त होती हैं। ठीक है, तो यहाँ पे जो जो लाइन लिखी है पूछा जा सकता प्रत्येक लाइन से। पेट्रोलियम हमें किन चट्टानों से प्राप्त होता है? तो अवसादी चट्टानों से। पेट्रोलियम क्या है? संतृप्त हाइड्रोकार्बन है। वहाँ विकल्प में असंतृप्त हाइड्रोकार्बन दे देगा। ठीक है, इसी प्रकार से प्रश्न पूछे जाते हैं। इसे धात्विक तेल या मिनरल ऑयल कहते हैं। तो ये चीज़ आप लोग ध्यान रखेंगे। अब आगे बढ़ते हैं। पेट्रोलियम जो है किस प्रकार के पौधे से प्राप्त होता है? तो पेट्रोलियम जो है टेरिडोफाइटा समूह के पौधों से प्राप्त होता है। टेरिडोफाइटा समूह के पौधे क्या होते हैं बायोलॉजी में हम आपको बताएंगे। ठीक है, पेट्रोलियम को चट्टानों का तेल भी कहा जाता है। पेट्रोल, पेट्रो मीन्स चट्टान, ओलियम मीन्स ऑयल, तो इसे चट्टान का तेल भी कहते हैं। ठीक, आगे बढ़ने के क्रम में क्या है, इसे काला सोना, काला सोना या द्रव सोना भी कहा जाता है। ठीक, आगे एक एक पॉइंट है, सबसे पहला पेट्रोलियम कुआं यूएसए के पेंसिल्वेनिया में टाइटस बिल्ले, ठीक है, टाइटस बिल्ले एक जगह है जहां से कर्नल डेक द्वारा इसे सबसे पहले पेट्रोलियम का कुआं जो है खुदवाया गया था। देखिए, फिर आगे एक नया जो है पॉइंट है, इसको ध्यान रखेंगे। पेट्रोलियम प्रभाजी आसवन के प्रक्रिया द्वारा जो है अलग किया जाता है। प्रभाजी आसवन ऐसा होता है कि ये जो हमारा भूरे रंग का पदार्थ निकलता है, इसको हम लोग जो है ऐसे एक जो है, मान लीजिए ये वो है, यहाँ पे वो काला भूरे रंग का पदार्थ भर देते हैं, फिर यहाँ से ऐसे एक ऐसे निकला रहता है और ये बंद रहता है, तो यहाँ पे ऐसे ऐसे बने रहते हैं। एक मिनट, हम फिर से इसको बना देते हैं, आप लोग समझने का प्रयास करिएगा बस। ठीक है, मान लीजिए ये आपका पदार्थ है, इसमें आप इसमें आप जो है ये पदार्थ है, आप इसको भर देंगे और ये ऐसे रहता है। फिर यहाँ पे अलग-अलग सेक्शन बने रहते हैं। ये जो है सेक्शन ऐसे रहते हैं कि मान लीजिए यहाँ पे, यहाँ पे और यहाँ पे, यहाँ पे जब इसको गर्म करेंगे तो अलग-अलग टेम्परेचर यहाँ रहता है, तो पता लगे मिट्टी का तेल इस टेम्परेचर पे अलग हो, यहाँ पे गिरेगा, पेट्रोल यहाँ पे गिरेगा और जो है डीजल यहाँ पे गिरेगा। इस प्रकार से जो है पेट्रोलियम जो है हमें अलग-अलग प्राप्त होता है। आगे बढ़ते हैं, आगे है अपना अपस्फोटन। तो अपस्फोटन क्या होता है ये जानते हैं। अपस्फोटन ये होता है, ईंधन जब समय से पहले जल जाता है, ईंधन जो है जब समय से पहले जल जाता है तो एक धात्विक आवाज़ निकलती है जिसे अपस्फोटन कहते हैं। और अपस्फोटन से हानि क्या होता है, हमारा इंजन खराब हो जाता है और हमारा ऊर्जा वो है कम मात्रा में मिल पाती है। ठीक, तो अपस्फोटन को कम करने के लिए अपस्फोटन रोधी जो है, अपस्फोटन रोधी पदार्थ हम लोगों यूज करते हैं। क्या क्या होता है, टेल होता है और बीटेक्स होता है। ठीक है, तेल का फुल फॉर्म पूछा जाता है टेट्राएथाइल लीडल, और बीटीएक्स का भी पूछा था बेंजील टॉलुइन ऑक्सिलीन। ठीक है, और चीज़ दो पॉइंट और रखेंगे ध्यान, ऑक्टेन नंबर और सीटन नंबर बहुत पूछा जाता है। ऑक्टेन नंबर जो है पेट्रोल की गुणवत्ता से और सीटन नंबर जो है डीजल की गुणवत्ता से संबंधित है। ठीक है, तो डीजल क्या है, एक हाइड्रोकार्बन है और सीटन नंबर जो है पेट्रोल की गुणवत्ता से संबंधित है। और दो चीज़ है, लिक्विड पेट्रोलियम गैस और सीएनजी, इन लोगों का फुल फॉर्म पूछा जाता है। पूछेगा एलपीजी का फुल फॉर्म बताइए तो आप बताएंगे लिक्विड पेट्रोलियम गैस। यहाँ पे द्रव पेट्रोलियम गैस जो कि हिंदी में लिखा है, आप इंग्लिश में भी इसको नोट करेंगे लिक्विड पेट्रोलियम गैस। इसमें मुख्य रूप से प्रोपेन, ब्यूटेन और आइसोब्यूटेन पाया जाता है। आप जानते हैं एलपीजी का उपयोग हम लोग कहाँ करते हैं, घरों में करते हैं, किस लिए, खाना बनाने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। ठीक है, और एलपीजी में रिसाव का पता कर लगाने के लिए मरकैप्टन मिलाया जाता है। ये भी प्रश्न बार बार परीक्षाओं में पूछा जाता है। अब इम्पोर्टेंट है एक सीएनजी, इसका भी फुल फॉर्म पूछा जाता है। तो हिंदी में होता है संपीड़ित द्रव गैस और इंग्लिश में भी आप नोट कर लेंगे कंप्रेस्ड नेचुरल गैस। ठीक है, इसमें सबसे ज़्यादा मात्रा में आपका जो है C H four, C H four पाया जाता है, जिसे मेथेन गैस कहते हैं। ठीक है, मेथेन पाया जाता है सबसे ज़्यादा, अस्सी से नब्बे परसेंट। या रंगहीन, गंधहीन व हवा से हल्की गैस होती है। तो ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है, गैसोहाल भी पूछा जाता है। इसमें बहुत छोटा चैप्टर है, बहुत कम समय में आपको हम बताने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन जितना बताया जा रहा है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट है, किसी भी पॉइंट को छोड़ा नहीं जा सकता है, अच्छे से ध्यान रखेंगे। गैसोहॉल क्या होता है, पेट्रोल में, पेट्रोल में अगर अल्कोहल मिला दें, ठीक है, एक पदार्थ अल्कोहल रहेगा और दूसरा एक पेट्रोल हो सकता है या गैसोलीन हो सकती है, ठीक है, या एथिल अल्कोहल प्लस पेट्रोल, तीनों ऑप्शन में मिल सकते हैं। देखिए जो ये अल्कोहल है, एथिल अल्कोहल ही हम लोग यूज करते हैं, एथिल अल्कोहल को ही एथेनॉल बोला जाता है। तो विकल्प में वो भ्रमित करने के लिए अलग अलग चीज़ें दे देगा। देखिए तीन चीज़ आपको मिल सकता है, पेट्रोल प्लस अल्कोहल जो कि गन्ने से रस से मिलता है, नब्बे परसेंट आपका पेट्रोल, दस परसेंट अल्कोहल मिलाया जाता है। गैसोलीन या यहाँ पे आपका अल्कोहल भी दे सकता है, यहाँ पे ध्यान रखेंगे विकल्प में यहाँ पे एथेनॉल की जगह आपको तीन चीज़ें देखने को मिल सकती हैं, अल्कोहल, एथेनॉल या एथिल अल्कोहल। तो तीनों एक ही चीज़ है। पेट्रोल में हम जो है क्या मिला दें, एथिल अल्कोहल या अल्कोहल या एथेनॉल एक ही चीज़ है। बस हम इसीलिए यहाँ पे तीनों पॉइंट नोट कर दिए हैं कि जिससे जो है कुछ भी विकल्प में मिले तो आप जो है कंफ्यूज ना हो और अपना प्रश्न जो है सही कर सके। तो इस चीज़ को ध्यान रखेंगे। आज का वीडियो हम लोग यहीं तक रखते हैं, फिर एक बार इसको रिवाइज कर लेते हैं पेट्रोलियम को। पेट्रोलियम एक जो है द्रव्य प्राकृतिक ईंधन है जो अवसादी चट्टानों से मिलता है। ये संतृप्त हाइड्रोकार्बन है, ये काले भूरे रंग का होता है। इसे धात्विक तेल या मिनरल ऑयल कहा जाता है। पेट्रोलियम जो है टेरिडा समूह के पौधों से प्राप्त होता है। इसे चट्टान का तेल, पेट्रोलियम, पेट्रोलियम का अर्थ ही है पेट्रो प्लस ओलियम, चट्टान का तेल। इसे काला सोना या द्रव सोना कहा जाता है। सबसे पहला जो है कुआं यूएसए के पेंसिल्वेनिया में जो है टाइटस बिल्ले के द्वारा कर्नल डेक द्वारा करवाया गया था। ठीक है, इसे प्रभाजी आसवन के द्वारा हम अलग अलग पदार्थ में प्राप्त करते हैं, जैसे पेट्रोल, डीजल, मिट्टी का तेल। अपस्फोटन क्या है? ईंधन का समय से पहले जल जाना अपस्फोटन कहलाता है। ऑक्टेन नंबर जो है पेट्रोल की गुणवत्ता से संबंधित है। सीटेन नंबर जो है आपके डीजल की गुणवत्ता से। तेल का फुल फॉर्म और बीटीएक्स का फुल फॉर्म पूछा जाता है, टेट्रा एथाइलियड और बेंजीन टालविन ऑक्सिलीन। ठीक है, ये होता है। आगे जो है सीएनजी पूछा जाता है और एलपीजी। तो एलपीजी लिक्विड पेट्रोलियम गैस या द्रव पेट्रोलियम गैस इसका हिंदी में होता है। इसका उपयोग खाना बनाने में, गैस का और एलपीजी के रिसाव का पता लगाने में मरकैप्टन का यूज करते हैं। आगे पॉइंट है सीएनजी। सीएनजी का होता है कंप्रेस्ड नेचुरल गैस, इंग्लिश में, हिंदी में संपीड़ित द्रव गैस। इसमें सबसे ज़्यादा मात्रा में आपका सी एच फोर मीथेन मिलता है, अस्सी से नब्बे परसेंट होता है। गैसोहॉल क्या होता है? पेट्रोलियम में अगर हम एथिल अल्कोहल या एथेनॉल, ठीक है, या अल्कोहल मिला देते हैं, उसमें सबसे ज़्यादा मात्रा में नब्बे परसेंट पेट्रोलियम और दस परसेंट में एथेनॉल, एथिल अल्कोहल या अल्कोहल मिलाया जाता है, तो उसे जो है गैसोहॉल कहते हैं। तो आई होप ये दोनों चैप्टर आपको अल्कोहल और जो है पेट्रोलियम बहुत अच्छे से समाप्त समझ में आ गए होंगे। आने वाले वीडियो में हम लोग जो है अम्ल, क्षार और लवण के ऑब्जेक्टिव को करेंगे और उसके बाद पेट्रोलियम तथा इसके जो है अल्कोहल के ऑब्जेक्टिव को करने के बाद नया चैप्टर जो है स्टार्ट करेंगे। ठीक है, तो आज का वीडियो हम लोग यहीं तक रखते हैं। आपको जो है ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर कमेंट में बताइएगा। अगर कोई डाउट बचता है तो कमेंट करिए, उसको हम जो है हल करने का पूरा प्रयास करेंगे। ठीक है, तो आज का वीडियो हम लोग यहीं तक रखते हैं। मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।